अस्सलाम वालेकुम जी, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, dhaba style चने और माश की दाल। जिस तरह हम हाईवेज़ पे जाते हैं, वहाँ रुक के अक्सर खाना खाते हैं तो चने और माश की दाल मिलती है, तो वो सेम उसी प्रोसीजर से मैं आज चने और माश की दाल बनाऊँगी। आप भी देखें और अपने घरों में ज़रूर ट्राई करें। ये जो रेसिपी है ये बहुत ही मज़े की बनती है, गर्मियों में बहुत पसंद आती है। अचार के साथ, आप रोटी के साथ इसको खाएं और एंजॉय करें। तो हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 1 कप जो है वो ऑयल ले लेना है। मैं इस रेसिपी को प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, आप इसको पतीले में भी बना सकते हैं, लंबी देर तक पका सकते हैं। तो मेरे पास प्रेशर कुकर है तो मैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छा, ये मैंने 1 कप ऑयल ले लिया। 1 कप ऑयल में मैंने एक बड़ी प्याज को शामिल कर देना है। ठीक है, इसको मैं पहले ब्राउन करूँगी और फिर मैं इसके अंदर बाकी चीज़ों को शामिल करूँगी। जैसे ही मेरी प्याज जो है ये ज़रा ब्राउन हो जाती है, इस पर गोल्डन कलर आ जाता है, तो मैं फिर बाकी चीज़ें इसमें डालती हूँ। अच्छा जी, ये हमारी प्याज जो है ये गोल्डन होने लग गई है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा साबुत गरम मसाला शामिल करूँगी। ये इसके अंदर मेरे पास ज़ीरा है, थोड़ी सी काली मिर्चें हैं, एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी है, ये मैं इसमें डाल दूँगी। आपने मेरे साथ बंधे रहना है और तमाम स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी दाल भी बाज़ार जैसी ही बनेगी। इसके बाद मैं कुटा हुआ लहसुन अदरक है मेरे पास, ये मैं इसमें शामिल कर दूँगी। और मेरे पास टमाटर हैं 2 अदद, वो मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी, ये मैंने कट किए हुए हैं। ठीक है, और इसके साथ अब हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे। रेसिपी में जब आप स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आपकी रेसिपी का रिज़ल्ट जो है वो बिल्कुल एग्जैक्ट आता है। तो आप भी इस रेसिपी को पूरा फॉलो करें, इंशाल्लाह आपकी दाल बहुत मज़े की बनेगी, आप इंजॉय करेंगे। अब जी मैं इसके अंदर 1 कप पानी का जो है वो शामिल करूँगी ताकि मैं अब मसाले डालूँ तो वो जले नहीं। अब मैं इसके अंदर शामिल करूँगी लाल मिर्चें 1 टीस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, पिसा हुआ धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून, पिसा हुआ ज़ीरा 1 टीस्पून।
ये मसाले डाल के अब मैंने इसको अच्छी तरह से भूनना है जब तक इसका जो ऑयल है वो ऊपर नहीं आ जाता, टमाटर गल नहीं जाते और ये एक ग्रेवी की शक्ल नहीं इख्तियार कर लेता। तो जैसे ही ये होता है तो मैं आपको बताती हूँ, फिर हम देखते हैं, आगे चलते हैं। ये जी हमारा सारा मसाला जो है ये देखें अच्छे तरीके से भुन गया और इसने ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसका जितना भी ऑयल है उसको उतार लेंगे। ऑयल हमने उतार के सेव कर लेना है और फिर इसके अंदर हम अपनी दाल को शामिल करेंगे और पकाएंगे। ये सारा ऑयल जो है वो मैं उतार लूँगी ताकि ये एंड पे हमारे काम आएगा। ये जी मैंने तमाम ऑयल जो था वो उतार लिया है और अब इसमें बिल्कुल ज़रा सा ऑयल रह गया। अब इसके अंदर मैं शामिल करूँगी चने और माश की दाल। ये मेरे पास जो है 1 पाव माश की दाल है और 1 पाव चने की दाल है। इसको मैंने 15 मिनट 20 मिनट भिगो दिया था, वो मैं इसके अंदर डालूँगी। और इसके अंदर एक एक पाव के हिसाब से तो मैं पानी डालूँगी कि मेरे पास 4 कटोरी, 2 कटोरी ये हैं तो 4 कटोरी मेरे पास पानी है। वो पानी डाल के इसको अब मैं जो है 10 मिनट का या 5 मिनट का, आप अपने हिसाब से देख लें कि आपकी साइड पे दाल वगैरह कैसे गलती है, तो उस हिसाब से आप इसको 5 से 10 मिनट का प्रेशर दे लें और फिर इसको हम जो है वो दिखाते हैं आपको। ये जी दाल मेरी बहुत ही अच्छे तरीके से जो है वो गल चुकी है। अब मैंने इसको पैन में शिफ्ट कर लिया है ताकि मैं इसका ये पानी जो इसके अंदर है ये खुश्क कर लूँ। जैसे ही इसका पानी खुश्क होता है तो इसके अंदर हम थोड़ी सी चीज़ें और हैं वो शामिल करके इसको फ़ाइनल करते हैं। ये जी दाल हमारी काफ़ी हद तक पक चुकी है, आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छी गल गई है। इसमें हल्की हल्की सी मैंने ग्रेवी छोड़ी है। अब इसके अंदर मैं एंड पे शामिल करूँगी कुटी हुई काली मिर्चें। आपने पिसी हुई नहीं डालनी, आपने भी कुटी हुई काली मिर्चें इस्तेमाल करनी है थोड़ी सी। थोड़ी सी ये मेरे पास अदरक है, ये मैं इसमें शामिल कर दूँगी और सब्ज़ मिर्चें ये शामिल करूँगी। उसके बाद ये मेरे पास सब्ज़ धनिया है, ये मैं इसमें शामिल कर दूँगी। और सबसे मेन चीज़ ये जो ऑयल हमने उतारा था इसको मैं इसके ऊपर डाल दूँगी, ठीक है। तो ये हमारी मज़ेदार किस्म की dhaba style चने और माश की दाल जो है ये बिल्कुल रेडी है। आप भी इसको इसी तरीके से बनाएं और एंजॉय करें। और अब हम इसको सर्व करते हैं। ये जी हमारी मज़ेदार किस्म की dhaba style दाल जो है वो बिल्कुल रेडी है। आप इसको सैलेड के साथ, अचार के साथ सर्व करें और एंजॉय करें अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन दबा दें। Thank you.